चिंता एक ऐसी बिमारी है, जो आपके मन की सारी खुशियों को खा जाती है। बहुत ज़्यादा चिंता करने वाला इंसान आपको कभी खुश नहीं दिखेगा। चिंता में डूबे इंसान को किसी भी बात से खुशी नहीं मिलती। एक ही बात को लेकर लगातार सोचते ही रहेंगे, سोचते ही रहेंगे। ऐसे लोग हमेशा एक मायुसी और दुख्की उरजा से घृरे रहते हैं। चाहे कोई खुशी का मुका हो, कोई उस्सा हो, कोई त्योहार हो, कोई चीज ऐसे लोगों को खुशी नहीं दे पाती। ऐसे लोगों को लगता है कि सारी जिम्मेदारी हमारे ही कंदो भर है। हम ध्यान न रखे तो सब कुछ बिगड़ जाएगा। पर ये सच नहीं है। कई बार सरफ आपकी चिंता करने की वजह से बनते हुए काम भी बिगड़ जाते हैं। परिवार में अगर एक इनसान चिंता करता है, तो उसका प्रभाव पूरे परिवार पर पड़ता है। सारे घर में वही एनरजी फैलने लगती है। ऐसे घर में कोई खुश नहीं रह पाता। फिर ऐसे लोगों की दीरी-दीरे सी आदत बन जाती है कि वो हर छोटी-छोटी बातों से टेंशन में आ जाते हैं। और जो इनसान बहुत ज़ादा चिंताएं करता है, फिर उससे गुसा, चिट-चिड़ापन, अशान्ती, बेचेनी देर, रात तक नीन ना आना सारी बिमारियां लग जाती है। एक सच कहूं आपसे, शायद आपको कड़वा लगे, या हो सकता है आप ना भी मानो। जितनी ज़ादा आप चिंता करते होना, वास्तविक्ता में ऐसा कुछ भी नहीं है, जिसकी चिंता की जाए। कई लोग कहते हैं कि आपको क्या पता हमारी लाइफ के बारे में, लाइफ कैसी भी हो, पर अगर आप समाधा नहीं निकाल पाते परिशानियों का, इसका मतलब आप खुद एक परिशानी हैं। इसी कोई चिंता नहीं, जिससे करने से आपको सुख मिल जाएगा, या आपके घर में और मन में शांती आ जाएगी। चिंता एक ऐसा जहर है, वो आपका कल तो अच्छा कभी नहीं बनाएगी, पर वो आपकी आज की खुशियां आज का दिन जरूर बरबाद कर देगी। सबसे पहले तो कल क्या होगा, उसके बारे में सोच सोच के अपना आज खराब करना छोड़ दो, कल क्या होगा किसी को भी नहीं पता, पर आज और इस पल में आप क्या कर सकते हैं, वो आपके हाथ में हैं, उत्सव और खुशी के लिए किसी दिन का इंतिजार मत करो, अपने आ चीजों को लेटगो करना सीखो, बहुत परवा कर लिया आपने, अब थोड़ा सा लापरवा होना सीख लो, आपको ऐसा लगेगा, मानू मन से सारा बोज ही उतर गया, तीसरी बात, ये चांब बिल्कुल छोड़ दो, कि लोग और परिस्तितियां आपके हिसाब से चले हैं, परिस्तियां और लोग दुनिया में कभी किसी के हिसाब से नहीं चलते, जब किसी पे आपका कंट्रोल ही नहीं है, तो क्यों इतना मरते हो, फालतु बाते सोच सोच के आप अशान्ती कुद ही खरीद लेते हो, ये सोचना छोड़ दो कि लोग और परिस्तियां कैसे होने चा एक कड़वा सच जान लो, हमसे पहले भी सब चल रहा था, और हमारे बाद भी जलेगा, यहां हर इनसान अपना रोल प्ले कर रहा है, तो ज़्यादा सीरिस होने की जरुवत नहीं, कोई कुछ करे या न करे, आप उसके लिए अपने मन को भारी मत करें, प्रॉबलम हर किसी क जिन्देगी में हर किसी की फैमिली में है, आप कोई पहले इनसान नहीं है, सबका यहीं रोना है, अरे मस्त रहो स्वस्त रहो, आपने कोई ठेका नहीं ले रखा सब कुछ ठीक करने का, आप खुद को खुश रो ठीक रखलो बहुत हो गया, पांचवी बात, आप बातों को मन में ना रे, कई बार लोग ना अपनी बातें कहने ही पातें, और अंधरी अंदर गोटते रहते हैं, अंदरी अंदर पीते रहते हैं, उसकी वज़ए से वो कभी खुश नहीं रह पाते, उनके अंदर से सारी खुशियां ही खो जाती हैं, आप अपने डर को निकालें और बातों को कहना सीखें, ये सोचना छोड़ दें कि उनको बुरा लगेगा, रिष्टों में प्रॉब्लम्स आएंगी, वो क्या सोचेंगे, आगे क्या होगा, ये सब भी आप सोचेंगे, तो बाकी क्या सोचेंगे, क्या सरफ आपकी जिम्मेदारी है कि अरिष्टे निभाने की अच्छा मनने की, अगर उनकी वजह से आपका मन अशान ते दुखी है, तो अंदरी अंदर गुटने से तो बैतर है कि आप खुल के बात करना सिखो, याद रखना, जब तक आप बात करोगी नहीं, तब तक बात बनेगी नहीं, बाते करने से ही बाते सुलचती हैं, डरो मत चिंता मत करो, बस जो बाते आपको अंदरी अंदर से खा रही हैं, उसे कहने की हिमत रखो, रिष्टे समालने के चकर में आप खुद को ही मत गवा देना, आपके डर की वज़े से आपकी जिंदगी और जो आपके अपने हैं, उन सब की जिंदगी की खुश्यां खतम हो कहने से गलत को, गलत कहने से कोई रूटता है तो रूटने दो, कोई रिष्टा तूटता है तो तूटने दो, पर आप अपने अंधरी अंदर बातों को रखके अपनी जिंदगी खराब मत करो, एक बात सच कहूं, जिंदगी जीना बहुत आसान है, पर क्या है ना, कि हम जी जिना, जिन्दगी को काटो मत, इसके एक एक पल को जीना सीखो, आपकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी बस यह है कि आप खुद को खुश रखें, जिन्दगी के हर पल को एक उत्सव की तरह जियो, यह जिन्दगी बहुत ही खुबसुरत है, इसे यूई फालतू की चिन्ताओं मत गमा देना, इसलिए आप हमेशा खुश रहो, अपने परिवार को, अपने बच्चों को खुश रखो, और चिन्ताओं को अपनी जिन्दगी से दूर रखो.